तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपने जुलाई 2024 सेशन में एमबीए यानी कि मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन के किसी भी प्रोग्राम में एडमिशन लिया है, जो यहाँ पर आपको नौ प्रोग्राम दिख रहे हैं, तो आपका जो एग्जाम है वो December 2024 में होने वाला है फर्स्ट सेमेस्टर का, और इसके लिए आपको Assignment सितंबर अक्टूबर में सबमिट करना होगा। और आपके लिए IGNOU ने Assignment का Question Paper भी Website पर अपडेट कर दिया है। और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि Website से आप Question Paper को कैसे Download कर सकते हैं और Assignment का आंसर कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। तो डिटेल में जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। यहाँ पर ये जो आप पूरा लिस्ट देख रहे हैं ये सभी MBA प्रोग्राम का ही Assignment है। यहाँ से आप कोई भी Assignment का Question Paper Download करते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप ये वाला Question Paper Download करते हैं और यहाँ पर ये जो आपसे सवाल पूछे जाते हैं, अगर आपको इनका आंसर भी चाहिए या फिर Assignment बनाने में आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है, Assignment का आंसर आपको नहीं मिल रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं कि इस WhatsApp Number पर हमारी टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं और Assignment का जो आंसर है कम दामों में पीडीएफ फॉर्मेट में, ऐसा पीडीएफ फॉर्मेट में खरीद सकते हैं इंग्लिश मीडियम में। ये जो WhatsApp Number है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखा है। अब बात करते हैं कि आप Question Paper को कैसे Download करेंगे। तो उसके लिए आपको इस वाले पेज पर आना होगा, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। यहाँ पर आने के बाद आपको एक टेबल मिल जाएगा, यहाँ पर आपको मिल जाएगा Master Degree, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा Question Paper Download करने के लिए, फिर ये Website ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो एमए के मास्टर ऑफ आर्ट्स के जितने भी प्रोग्राम है सभी का Question Paper आपको यहाँ पर मिल जाएगा। आपको एमबीए का Download करना है तो आप सबसे नीचे आ जाएंगे, यहाँ पर आपको मिल जाएगा मैनेजमेंट और एमबीए के कुछ प्रोग्राम कोड भी यहाँ पर दिए गए हैं, आपको यहाँ मैनेजमेंट पर क्लिक करना होगा। तो एमबीए के जितने भी प्रोग्राम है यहाँ पर ये जो आप पूरा लिस्ट देख रहे हैं नौ प्रोग्रामों का, उन सभी का जो Question Paper है वो यहाँ पर अपडेट किया गया है। आपके पास जो भी सब्जेक्ट है, जैसे कि एमएमपीसी वन है, टू है, थ्री है, फोर है, जो भी है, यहीं से आप सभी Question Paper को Download कर सकते हैं। Question Paper को Download करने के लिए बस आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये आपका Assignment का Question Paper आ जाता है। यहाँ पर ये आपसे सवाल पूछे जाते हैं, इसी का आंसर आपको लिखना होता है। क्वेश्चन का आंसर चाहिए तो आपको इस WhatsApp Number पर हमसे कॉन्टेक्ट करना होगा और कम दामों में Assignment का आंसर आप ले सकते हैं। अब यहाँ से जब आप Question Paper को Download करेंगे तो यहाँ पर देखिए जितने भी Question Paper दिए गए वो सभी लेटेस्ट वाले हैं, जो पुराने थे उनको यहाँ से हटा दिया गया है और जो December 2024 एग्जाम के लिए वैलिड है उनको अपडेट कर दिया गया है। इसकी आप पहचान कैसे कर सकते हैं, कोई भी Question Paper को आप Download करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपने एडमिशन लिया है, यहाँ पर देख लीजिए जुलाई 2024 में, तो जो Question Paper आप Download करेंगे उस पर भी यहाँ पर जुलाई 2024 लिखा हुआ रहना चाहिए। जुलाई 2024 लिखा हुआ है और यहाँ पर देखेंगे तो बताया भी गया कि जुलाई 2024 सेशन के लिए Assignment जमा करने की लास्ट डेट है इकतीस अक्टूबर तो ये वाला Question Paper आपके लिए वैलिड है। या फिर मान लीजिए कि कोई और Question Paper हो गया और उस पर देखेंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी जुलाई 2024 लिखा हुआ है और यहाँ पर बताया गया कि जुलाई 2024 सेशन के लिए 31 अक्टूबर 2024 है लास्ट डेट। तो ये Question Paper भी दिसंबर एग्जाम के लिए वैलिड है। यही वाला Question Paper जितने भी सब्जेक्ट है आपके पास Question Paper को Download कर लीजिए और Assignment बना लीजिए। Assignment बना करके आपको सितंबर अक्टूबर में सबमिट करना होगा। Assignment जमा करने की लास्ट डेट है 30 सितंबर और सितंबर के फर्स्ट वीक से आप Assignment को सबमिट करवा सकते हैं, लेकिन इसको एक्सटेंड किया जाएगा और आपको 31 अक्टूबर तक Assignment सबमिट करने का मौका दिया जाएगा। और जब आपका Assignment बन जाता है तो इसे आपको ऑनलाइन जमा करना होगा या फिर ऑफलाइन, तो उसका डिटेल आप इस वाले पेज पर आकर के चेक कर सकते हैं। इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। यहाँ पर आपको सभी रीजनल सेंटर का इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। जो भी रीजनल सेंटर वाले ऑफलाइन मोड में Assignment को सबमिट लेने वाले हैं उनका डिटेल मैंने अपडेट कर दिया है और जो ऑनलाइन मोड में Assignment को सबमिट लेंगे तो उनके तरफ से जो लिंक है वो सितंबर में आ जाएगा। जब आ जाएगा तो मैं यहाँ पर अपडेट कर दूंगा। और जिसमें not announced लिखा गया है तो उनके तरफ से जो सबमिशन का मोड है वो आपको सितंबर में बताया जाएगा। तो इस पोस्ट को आप टाइम टू टाइम चेक करते रहिए। आपके रीजनल सेंटर की तरफ से जो भी मोड आपको बताया जाता है ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन, वो आपको यहीं पर देखने को मिल जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक मैंने नीचे दे रखा है। साथ ही में आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।